Hello friends, welcome to Beautica Square. तो आज के इस video में आपके साथ ये वाली मेकअप लुक जो है शेयर करने जा रही हूँ। तो इस लुक को जो है मैंने dinner या party के लिए क्रिएट किया है। अगर कभी आप अपनी फैमिली या फ्रेंड के साथ जो है dinner पे जा रहे हैं या तो किसी party में जा रहे हैं तो इसे क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं किस तरह से इसे मैंने क्रिएट किया है। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको मेरी न्यू वीडियोज़ की अपडेट टाइम से मिलती रहे। और अगर आपको मेरा video अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए तो video को हम शुरू करते हैं। तो फेस को जो है मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया है और टोनर भी अप्लाई कर लिया है। उसके बाद मैं अपने फेस पे अप्लाई करूँगी सीरम। तो यहाँ पे मैंने पोर मिनिमाइजिंग सीरम अप्लाई किया है। तो इसे तीन चार बूंदे अपने फेस पे अप्लाई करूँगी और थोड़ा देर मसाज करके इसे अच्छी तरह से पेनिट्रेट होने दूँगी। तो ये सीरम जो है आपके पोर्स को जो है अच्छी तरह से मिनिमाइज़ कर देता है। तो उसके बाद मैंने अप्लाई की है यहाँ पे सनस्क्रीन। तो ये है ऑर्गेनिक हार्वेस्ट की सनस्क्रीन। एक्ने और ऑयली स्किन के लिए बहुत ही अच्छी है। इसमें एस पी एफ सिक्सटी है और P A plus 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 है। ये आपके फेस को मैट फिनिश देती है, बिल्कुल भी ऑयली नहीं करती है, वाटर रेजिस्टेंट है और विद सर्टिफाइड है ऑर्गेनिक इंग्रेडिएंट्स से। तो इसके बाद मैंने यूज़ की है Lakme Lumi cream moisturiser with highlighter. तो ये मॉइस्चराइज़र है जो कि विद हाइलाइटर है, तो आपके बेस को जो है बहुत अच्छा सा ग्लो भी दे देता है ये। तो इसे मैं अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं कि इसने मेरे फेस में थोड़ी सी चमक जो है वो ऐड कर दी है। तो उसके बाद मैं यहाँ पे अप्लाई करूँगी प्राइमर। तो यहाँ पे मैंने पर्पल का 24 कैरेट गोल्ड का प्राइमर यूज़ किया है। बहुत ही अच्छा प्राइमर मुझे लगता है, बहुत अच्छे तरह से आपके जो ओपन पोर्स है उसे ब्लर कर देता है ये। मैं काफ़ी इसे यूज़ करती हूँ, आपने काफ़ी वीडियोस में मुझे इसे यूज़ करते हुए देखा होगा। जहाँ पे मुझे ओपन पोर्स की ज़्यादा प्रॉब्लम है मैं वहाँ वहाँ इसे अप्लाई कर लूँगी। तो जितने भी प्रोडक्ट हमने अभी अपने स्किन पे लगाए हैं वो हमारी स्किन पे अच्छी तरह से पेनिट्रेट हो जाएँ, उसके लिए हम अपनी स्किन को जो है टेन मिनट्स देंगे। फिर मैं उसके बाद अपने स्किन पे जो है फाउंडेशन अप्लाई करूँगी। तो यहाँ पे मैंने key Beauty का foundation लिया है। तो इसके जो है दो पंप जो है मैं अपने हाथों पे ले लूँगी और उस, उसे थोड़ी देर जो है अपनी फिंगर से वार्म अप करूँगी और फिर जो डॉट डॉट करके अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी।
तो key Beauty
का foundation है, हाइड्रेटिंग foundation है, बहुत अच्छे से आपके फेस पे जो है अप्लाई होता है स्किन पे और बहुत अच्छी तरह से ब्लेंड भी हो जाता है।
थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, पर आप इसे नायका से परचेज़ करेंगे तो काफ़ी अच्छे डिस्काउंट में ये आपको मिल जाएगा।
तो अब मैं ब्यूटी ब्लेंडर से जो है अपने फाउंडेशन को ब्लेंड कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं कि मेरी स्किन पे कितनी अच्छी तरह से ये फाउंडेशन जो है ब्लेंड हो रहा है। बहुत ही अच्छा फाउंडेशन है, बहुत अच्छी तरह से ब्लेंड होता है, बिल्कुल भी आपके जो मेकअप को है पैची नहीं करता है ये।
वैसे तो लाइट कवरेज foundation है ये, पर आप इसे बिल्डअप भी कर सकते हैं। तो जहाँ पे मुझे यहाँ पे थोड़ा फाउंडेशन की कवरेज जो है वो कम लग रही थी, तो मैंने एक पंप और लिया है, अपने फेस पे इसे अप्लाई किया है। तो इसने फिर उसके बाद जो है काफ़ी अच्छी कवरेज मेरे फेस को दे दी थी।
तो आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी कवरेज इस फाउंडेशन ने प्रोवाइड की है मेरे फेस को।
तो उसके बाद मैं अपने फेस पे अप्लाई करूँगी कंसीलर। तो मैंने यहाँ पे एनसाइट का एच डी कंसीलर जो है अप्लाई किया है, हाई डेफिनेशन कंसीलर है ये। तो इसे मैं अपने अंडर आई एरिया पे लगा लूँगी, थोड़ा सा नोज़ पे लगाऊंगी, फोर हेड पे लगाऊंगी, जहाँ जहाँ मुझे हाईलाइट करना है अपने एरिया को वहाँ वहाँ मैं इसे अप्लाई कर लूँगी। इसे ब्यूटी ब्लेंडर से मैं अच्छी तरह से ब्लेंड कर लूँगी। तो उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ compact powder. तो मैंने यहाँ पे के वी टी का है compact powder लिया है, इसमें जो मेरी शेड है वो मीडियम है। तो इसे मैं पाउडर ब्रश से जहाँ जहाँ मुझे अपने बेस को सेट करना है वहाँ वहाँ मैं इसे अप्लाई करूँगी। सबसे पहले मैं अपने आई एरिया को सेट करूँगी, क्योंकि यहाँ पे जो है कंसीलर बहुत जल्दी से आपका जो है वो इकट्ठा हो जाता है और बहुत पैची दिखाई देता है, इसलिए मैं सबसे पहले अपने आई एरिया को कंसील करूँगी, सेट करूँगी सॉरी। तो key Beauty का foundation है और ये compact powder है, तो आपको ये थोड़ा एक्सपेंसिव लग रहा होगा, पर आपको नाइका पर ये काफ़ी अच्छे डिस्काउंट में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। तो उसके बाद मैंने आईब्रो को सेट करने के लिए यहाँ पे एसेंस का जो है आईब्रो जेल मस्कारा यूज़ किया है। तो इससे मैं अपने आईब्रोज़ को जो है फिलअप कर लूँगी।
इसकी शेड है ज़ीरो टू ब्राउनी।
बहुत ही अच्छा आईब्रो जेल है, आपकी आईब्रोज़ को नेचुरल लुक देता है ये।
तो कभी भी अगर आप अपने आईब्रो को फिल करें तो लास्ट से शुरू करें फिल करना और फिर स्टार्टिंग पॉइंट तक जाएं। इससे क्या होता है, आईब्रो की नेचुरल लुक आती है। तो उसके बाद मैं अपने आईब्रोज़ को है क्लीन स्पूली से जो है ब्रश कर लूँगी अच्छे से।
तो इसके बाद मैंने अप्लाई किया है लैक्मे नाइन टू फाइव का नेचुरल फिनिशिंग पाउडर। तो इस तरह से थोड़ी सी क्वांटिटी में इसके कैप पे निकाल के
और ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ करके मैं इससे अपने फेस की है जो है बेकिंग करूँगी।
तो इसका मतलब होता है कि आपको जो है कुछ एरिया जो होते हैं जो अपने हाईलाइट करने होते हैं, बहुत ज़्यादा से उभार के जिन एरिया को आपको दिखाना होता है वहाँ वहाँ आपको बेकिंग करनी होती है। जिस तरह से मैंने यहाँ पे की है, अपने अंडर आई एरिया में की है, नोज़ पे, जिस तरह से आप कंसीलिंग करते हैं अपने फेस की उसी तरह से आपको बेकिंग भी करती होती है अपने फेस की। इससे क्या होता है, जो आपने कंसीलिंग की है वो आपकी सारी सेट हो जाती है। तो इसके बाद मैंने स्विस ब्यूटी का आई शेडो पैलेट लिया है, उसमें से मैंने ये लाइट वाली शेड ली है। तो इससे जो है मैं अपने जो है पूरी क्रीज़ जो है वो तैयार करूँगी। उसके बाद मैंने उसी पैलेट में से ये लाइट कलर की शेड ली है, वाइट कलर की। इसे जो मैं अपने पूरे आईलिड पे अप्लाई करूँगी उसी ब्रश से। तो उसके बाद मैंने उसी पैलेट में से ये ब्लैक शिमर कलर की जो शेड ली है, तो इसे मैं ब्लेंडिंग ब्रश से अप्लाई करूँगी अपने आउटर कॉर्नर्स पे। तो इसे आपको अच्छी तरह से ब्लेंड करना है, क्योंकि ब्लैक शेड को ब्लेंड करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, पर आप अच्छी तरह से ब्लेंड करेंगे तो ये काफ़ी अच्छी तरह से ब्लेंड हो जाता है। बिल्कुल धीरे धीरे अपने हल्के हाथों से जो है आपको उससे ब्लेंड करना है। फिर मैं इसे थोड़ा सा आगे अपने इनर कॉर्नर्स तक लेके जाऊंगी। उसके बाद मैंने यूज़ किया है ग्लैम 21 का आई शेडो पैलेट। ये जो है ग्लिटर शेड है इसमें, तो ये वाली जो लाइट पिंक शेड जो है वो मैं अपने आईलिड पे अप्लाई करूँगी। तो इसे मैं फिंगर से ही अप्लाई करूँगी, क्योंकि फिंगर से बहुत अच्छी तरह से ये अप्लाई हो जाता है, क्योंकि ये प्रेस्ड ग्लिटर हैं। इसे जो आपको फिंगर से डैप डैप करके जो है अप्लाई करना है, ब्लेंड नहीं करना है।
तो उसके बाद मैं जो ब्लैक शेड जो मैंने कॉर्नर्स पे अप्लाई की थी, उसी से मैं जो है अपने लोअर लैश लाइन पे अप्लाई कर रही हूँ। और इनर कॉर्नर्स में जो है सेम लाइट शेड मैं अप्लाई करूँगी। फिर इन दोनों शेड्स को जो है आपस में मैं मर्ज कर दूँगी। तो उसके बाद अपने इनर कॉर्नर्स पे जो है मैं मैं शिमरी लाइट शेड अप्लाई करूँगी। आई मेकअप कंप्लीट होने के बाद जो मैंने पाउडर से बेकिंग की थी, उसको मैं पाउडर ब्रश से जो है डस्ट आउट कर दूँगी। तो आप देख सकते हैं पाउडर अपनी जगह पे कितनी अच्छी तरह से सेट हो चुका है। तो उसके बाद जो है ब्लश पैलेट यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे स्विस ब्यूटी का ही, उसमें से मैं कॉन्ट्योर शेड लेके अपने जो फेस की कॉन्ट्योरिंग करूँगी। तो इसके बाद उसी पैलेट में से मैंने पीच कलर का जो है ब्लश लिया है, तो इसे मैं अपने चीक्स पे अप्लाई करूँगी। तो थोड़ा सा नोज़ पे, फोर हेड पे और चिन पे भी अप्लाई कर लूँगी। तो उसके बाद मैंने लैक्मे का आइकॉनिक मस्कारा लिया है, तो इसको मैं अपने आई पे अप्लाई करूँगी अच्छी तरह से।
लोअर आई पे भी अप्लाई कर लूँगी।
तो उसके बाद मैंने उसी पैलेट में से जो है हाइलाइटर लिया है, तो उसे अपनी ब्रा बोन पे अप्लाई कर लूँगी। तो इससे मैंने अपने फेस को हाईलाइट कर लिया है। यहाँ पे मैं वीडियो में थोड़ा दिखाना भूल गई हूँ।
तो उसके बाद हम अप्लाई करेंगे लिपस्टिक। तो मैंने यहाँ पे लैक्मे नाइन टू फाइव की लिपस्टिक यूज़ की है। इसमें जो मेरा शेड है वो एम पी सेवन रोज़ी सैंडी है।
तो इस लिपस्टिक का शेड जो है बहुत ही प्यारा है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो फाइनली मैंने आई भी अप्लाई कर ली है। उसके बाद हम अपने मेकअप को सेट कर लेंगे सेटिंग स्प्रे से। तो मैंने यहाँ पे एन वाई बे का सेटिंग स्प्रे यूज़ किया है। तो ये है मेरी फाइनल लुक, आप देख सकते हैं। तो इस तरह से आप कभी भी अगर dinner या party में जाएं तो इस तरह से मेकअप जो है कर सकते हैं। तो आपको मेरा ओवरऑल मेकअप लुक किस तरह का लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ। तो मिलती हूँ आपको फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।